अब मैं आपको बताऊंगी कि निचली अदालत से बेल मिलने के 19 घंटे के बाद भी केजरीवाल तिहाड़ जेल से बाहर क्यों नहीं आ सके हैं। किसने आरोप लगाया कि सरकार केजरीवाल के साथ आतंकवादी की तरह बर्ताव कर रही है। मैं आपको यह भी बताऊंगी कि ट्रायल कोर्ट ने अपने जजमेंट में ईडी पर क्या टिप्पणी की। लेकिन सबसे पहले आपको बताती हूं कि आज केजरीवाल को जमानत के मामले में नया पेच आखिर क्या फंस गया है। कल राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को शराब घोटाले में जमानत दे दी। कोर्ट का फैसला रात को 8 बजे के करीब आया। कोर्ट ने अपने डिटेल्स जजमेंट कल आ, नहीं दिए थे, आज देने का जिक्र किया था। कोर्ट का डिटेल जजमेंट आज अपलोड हुआ। उसके पहले ही ईडी दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच गई। ईडी ने हाईकोर्ट में इस मामले पर अर्जेंट सुनवाई की मांग की और निचली अदालत के फैसले पर रोक लगाने की भी मांग की। इसके बाद सुबह 11 बजे दिल्ली हाईकोर्ट ने सुनवाई तक केजरीवाल की जमानत की प्रक्रिया पर रोक लगा दी। अब इस वक्त दिल्ली हाईकोर्ट में ईडी की अपील पर अंदर सुनवाई चल रही है। तो आज दिल्ली हाईकोर्ट में क्या-क्या हुआ उसे मैं सिलसिलेवार तरीके से आपके सामने रखूंगी। उससे पहले आप ये जान लीजिए कि कल राउज एवेन्यू कोर्ट में क्या-क्या हुआ था। राउज एवेन्यू कोर्ट में स्पेशल जज न्याय बिंदु की बेंच के सामने केजरीवाल की याचिका पर सुनवाई चल रही थी। सुनवाई के बाद स्पेशल जज न्याय बिंदु ने केजरीवाल को 1 लाख रुपए के निजी मुचलके पर जमानत दे दी। इसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने भी केजरीवाल को चुनाव प्रचार के लिए 21 दिनों की जमानत दी थी, लेकिन वो एंट्रीम बेल थी। इस बार कोर्ट ने उन्हें रेगुलर बेल दे दी। ईडी ने कोर्ट से अपील की कि वो अपने फैसले को 48 घंटे के लिए लागू ना करे, जिससे कि वो इस फैसले के खिलाफ अपना पक्ष रख सके, अपील कर सके। लेकिन जज ने ईडी के इस मांग को ठुकरा दिया। राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को कुछ शर्तों के साथ जमानत दी। कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा कि केजरीवाल कोर्ट की इजाजत के बगैर देश छोड़कर नहीं जाएंगे। जब भी जरूरी हुआ तो उन्हें जांच एजेंसी और कोर्ट के सामने पहले पेश होना होगा। कोर्ट ने यह भी कहा कि केजरीवाल शराब घोटाले केस से जुड़े सबूतों के साथ किसी तरह की छेड़छाड़ नहीं करेंगे। साथ ही वो ना तो शराब घोटाले से जुड़ी कोई फाइल देखेंगे और ना ही किसी गवाह के संपर्क में रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा था कि केजरीवाल को केवल चुनाव प्रचार के लिए ही जमानत दी जा रही है, वो सरकारी कामकाज भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन इसके बाद आपको बता दें, इस बार ऐसी कोई शर्त नहीं रखी गई। आज केजरीवाल पर राउज एवेन्यू कोर्ट के जजमेंट का डिटेल सामने आया। इसमें जज न्याय बिंदु ने ईडी पर कई सवाल उठा दिए। जज ने कहा कि केजरीवाल से जुड़े लोगों का शराब घोटाले में रोल हो सकता है, लेकिन ईडी ऐसा कोई भी सबूत पेश नहीं कर पाई जिससे यह साबित हो रहा हो कि केजरीवाल का इसमें कोई सीधा रोल है। कोर्ट ने केजरीवाल के खिलाफ कार्रवाई में देरी पर भी सवाल उठाए और यह भी कहा कि नहीं कहा जा सकता कि ईडी का रवैया केजरीवाल के खिलाफ पक्षपातपूर्ण नहीं है। ईडी का पूरा केस इसी पर टिका है कि शराब घोटाले में आपको साउथ लॉबी से 100 करोड़ रुपए मिले, इनमें 45 करोड़ का इस्तेमाल गोवा चुनाव में हुआ। कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा कि ईडी अभी तक इसमें से 60 करोड़ बरामद नहीं कर पाई और ना ही ये बता पाई कि इसके लिए उसे और कितना वक्त चाहिए।
जज ने अपने फैसले में एक और बड़ी बात कह दी है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम का गोवा चुनाव में इस्तेमाल हुआ। ईडी इसे साबित नहीं कर पाई, न ही वो सबूत रख पाई जिससे ये साबित हो कि इस घोटाले का आरोपी विजय नायर है। केजरीवाल के इशारे पर विजय नायर काम कर रहा है, ये सबूत भी ईडी नहीं दे पाई है। अब ट्रायल कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ ईडी आज दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच गई। ईडी ने ट्रायल कोर्ट के फैसले पर रोक लगाने की, केजरीवाल की जमानत पर स्टे लगाने की मांग की। ईडी का यह कहना था कि निचली अदालत में उसे अपना पक्ष रखने का पूरा मौका ही नहीं मिला। ईडी ने अपना जवाब देने के लिए दो दिन मांगे थे, उसे वो वक्त भी कोर्ट की तरफ से नहीं दिया गया। अब ईडी का पक्ष सुनने के बाद हाईकोर्ट ने यह कहा कि सुनवाई के बाद ही केजरीवाल की जमानत पर फैसला होगा, यानी कि फिलहाल के लिए केजरीवाल की जमानत पर जब तक हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी नहीं हो जाती है तब तक रोक लगा दी गई है। केजरीवाल की जमानत में देरी हुई तो आम आदमी पार्टी के नेताओं के रिएक्शंस भी आए, लेकिन सबसे तीखी प्रतिक्रिया केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल की ओर से आई। उनकी प्रतिक्रिया मैं आपको आगे सुनाऊंगी। सुनीता ने कहा कि ईडी केजरीवाल की बेल रुकवाने के लिए इस तरह कोर्ट गई जैसे वो देश के सबसे मोस्ट वांटेड आतंकी हों।
कल ही आपके मुख्यमंत्री को बेल मिली। अभी सुबह ऑर्डर अपलोड होना था, ऑर्डर अपलोड नहीं हुआ और ईडी हाईकोर्ट पहुंच गई ऑर्डर को स्टे करवाने के लिए। इतना ये तो ऐसे हो गया as if Arvind Kejriwal is the most wanted terrorist of India. देश में तानाशाही इतनी हद पार कर रही है कि ईडी किसी को लिबर्टी भी नहीं देने के, मुख्यमंत्री के अगेंस्ट वो स्टे के लिए चली जाती है।
और अब इस वक्त ताजा अपडेट ये है कि दिल्ली हाईकोर्ट में ईडी की याचिका पर सुनवाई चल रही है। ईडी की तरफ से अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू ने अपनी लंबी चौड़ी दलील पेश की है। इसमें उन्होंने कहा कि ट्रायल कोर्ट की जज ने खुद यह स्वीकार किया है कि उन्होंने पूरे कागजात नहीं पढ़े हैं और ऐसे में केजरीवाल को जमानत देने का फैसला गलत है। एसवी राजू ने यह भी कहा कि इस मामले में इस तरह जमानत नहीं दी जा सकती। ईडी के वकील ने यह भी कहा कि राउज एवेन्यू कोर्ट में हमें दलील के लिए सिर्फ 15 मिनट मिले थे, हमें संक्षेप में अपनी बात पूरी करने के लिए कहा गया, जिससे हम अपना पक्ष पूरी तरह से ठीक से नहीं रख पाए। ट्रायल कोर्ट की जज ने ईडी पर केजरीवाल के प्रति दुर्भावना का आरोप लगाया है। इस पर ईडी के वकील ने कहा कि हाईकोर्ट ने ऐसी कोई टिप्पणी नहीं की, लेकिन ट्रायल कोर्ट ने दुर्भावना का हम पर आरोप लगाया है।
पीएमएलए के मामले में जमानत मिलना कितना कठिन होता है और जब नियमित जमानत मिलती है तो उसकी बुनियादी शर्त यह है कि जज इस बात से, न्यायाधीश इस बात से संतुष्ट होना चाहिए कि जो व्यक्ति है, जो आरोपी है, वो निर्दोष है। यह लिखा हुआ है पीएमएलए के कानून में।
तो जब सारे गवाह, सारे सबूत जो कुछ भी ईडी ने परोसा, सारे बयान जो कुछ भी ईडी ने परोसा, सारी दलीलें जो कुछ भी ईडी ने दी, उसको सुनने के बाद एक नियमित जमानत का जब आदेश आ गया, तब तो कम से कम भाजपाइयों को शर्म करनी चाहिए कि आप ईडी को बिना ऑर्डर के दौड़ा दिए आप हाईकोर्ट। अब इस आदेश के बाद पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी को खामोश होकर अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी से माफी मांगनी चाहिए और चोरी और बेईमानी और भ्रष्टाचार भाजपाइयों ने किया है।
तो आपने संजय सिंह को सुना, बड़ी तीखी प्रतिक्रिया दे रहे थे और बीजेपी पर सवाल उठा रहे थे कि बिना किसी सबूत के ईडी को हाईकोर्ट की तरफ दौड़ा दिया। केजरीवाल के बेल पर हाईकोर्ट ने ब्रेक लगाया तो पूरी आम आदमी पार्टी हमलावर हो गई। ईडी पर निशाना साधते हुए अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने कहा कि बिना बेल ऑर्डर आए ईडी कोर्ट आखिर पहुंच कैसे गई। वहीं आप सांसद संजय सिंह ने रिएक्शन देते हुए कहा कि ईडी किस आदेश को चुनौती देने कोर्ट पहुंची है। दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज ने केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि सरकार के लिए कानून का कोई मतलब नहीं है। तो दिल्ली में पानी के संकट के मुद्दे पर अनशन पर बैठी जल मंत्री आतिशी ने भी अपना रिएक्शन दिया। उन्होंने कहा कि देखिए, सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं। आपके आरोपों का जवाब दिया बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने।
आम आदमी पार्टी के जो ये मूर्खों का गैंग है ना, वो इस समय अब मानसिक रूप से दिवालिया हो चुका है। मुखिया जेल में है और इतना घिनौना केस में जेल में है, शराब के घोटाले में जेल में है। उन लोगों को बेल भी लगती है कि बरी हो गए। किसी को बेल मिल भी जाए तो क्या वो अपने आरोप से बरी हो गया? बिल्कुल नहीं। कई ऐसे मामले देश में हुए हैं जहां लोगों को टेम्प्रोरी बेल मिलती है, बेल इज टेम्प्रोरी प्रोसेस, और उसके बाद आजीवन कारावास हुआ। कितने लोगों को भयानक भयानक सजाएं हुई हैं। तो बेल को ये लोग इतना एंजॉय कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी कोर्ट नहीं है, भारतीय जनता पार्टी जांच एजेंसी नहीं है। संजय सिंह को बेल हो गया, हमने क्या किया? हमने स्टेटमेंट क्या दिया? आप निकाल लीजिए, आपके चैनल में होगा। हम कोर्ट के निर्णय का सम्मान करते हैं, लेकिन बेल मिलना मतलब अपने सजा आरोप से बरी होना नहीं है।
तो आपने मनोज तिवारी को सुना। कल जैसे ही न्याय बिंदु, बिंदु की ओर से यह फैसला दिया गया कि अरविंद केजरीवाल की बेल को ग्रांट कर लिया गया, आपको याद होगा आम आदमी पार्टी के तमाम नेता सोशल मीडिया पर अचानक से एक्टिव हो गए, ढोल नगाड़े बजने लगे और आज पूरी जश्न की तैयारी आम आदमी पार्टी की ओर से कर ली गई थी कि जब केजरीवाल आएंगे तो एक तरह से शक्ति प्रदर्शन भी किया जाएगा, लेकिन उससे पहले ही ईडी ने रोक लगा दी। अब एक नजर डाल लेते हैं केजरीवाल की गिरफ्तारी की पूरी टाइमलाइन पर।
ईडी ने केजरीवाल को शराब घोटाले में 21 मार्च को गिरफ्तार किया था। 1 अप्रैल को उन्हें तिहाड़ जेल भेजा गया। केजरीवाल ने इसके बाद अपनी जमानत की मांग नहीं की। उन्होंने सीधे सीधे अपनी गिरफ्तारी को ही अवैध करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें चुनाव प्रचार के लिए 10 मई को जमानत दे दी। चुनाव प्रचार के बाद केजरीवाल ने 2 जून को सरेंडर कर दिया। हालांकि यहां पर भी उन्होंने कोशिश की थी कि जमानत को बढ़ाया जा सके, मेडिकल ग्राउंड पर उन्होंने ये कोशिश की थी, लेकिन इसे कोर्ट ने नहीं माना और इसके बाद उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में कल फिर से जमानत मिल गई, जिसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई जारी है।
क्योंकि जो केसेस हैं, जो चार्जेस हैं, जो इल्जाम हैं और जिस तरह के सबूत हैं वो पुख्ता हैं। बाकायदा स्कैम हुआ है, जो एक्साइज का जो रेवेन्यू मिलना था वो नहीं मिला है, शराब की बिक्री हुई है, हवाला ऑपरेटर्स हैं, साउथ के ग्रुप को बाकायदा प्रॉफिटियरिंग के लिए उनको ये ठेके दिए गए हैं, सब ठेकों को प्राइवेटाइज किया गया है सरकारी पॉलिसी के विरुद्ध। पूरे पार्टी के हेड हैं और बाकायदा ये पैसा गोवा में इस्तेमाल हुआ है, कैश में इस्तेमाल हुआ है ये पूरा पैसा, तो जाहिर है कब तक भागेंगे। तो ये अंदर बाहर, बाहर अंदर, जेल से बेल, बेल से जेल की जो स्थिति इनकी है ये बनी रहेगी। जितना न्याय व्यवस्था का अपमान केजरीवाल जी और उनकी पार्टी ने एक बार नहीं कई कई बार किया है, मुझे लगता है उनको इसके लिए ना सिर्फ शर्मिंदा होना चाहिए बल्कि माफी मांगनी चाहिए।
तो देखिए, जहां एक तरफ आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि बीजेपी को माफी मांगनी चाहिए कि उन्होंने अरविंद केजरीवाल को झूठे आरोपों में राजनीतिक द्वेष के चलते जेल के भीतर बिठा रखा है, तो दूसरी तरफ बीजेपी भी ये मांग कर रही है कि आम आदमी पार्टी ने जनता के साथ भी झूठ बोला है। एक तरफ अरविंद केजरीवाल अलग अलग घोटालों में लिप्त है, लेकिन बावजूद इसके आम आदमी पार्टी के नेता अपने आप को सच्चा साबित करने में जुटे हुए हैं। आपके विधायक संजीव झा ने कहा कि मोदी सरकार ये नहीं चाहती कि केजरीवाल बाहर आकर उसकी पोल खोलें और इसीलिए उनकी जमानत रोकने की कोशिश लगातार बीजेपी की ओर से ही हो रही है। ईडी बीजेपी के इशारे पर ही काम कर रही है।
जब ये ऑर्डर आ जाएगा तो ऑर्डर को देखते हुए रिहाई का ऑर्डर मुझे तो सुप्रीम कोर्ट देगी। अब देखिए ना कितनी डिस्पेरेशन है केंद्र सरकार में, प्रधानमंत्री कितने घबराए हुए हैं कि किसी भी तरह अरविंद केजरीवाल को अंदर रखो, अरविंद केजरीवाल बाहर आएगा तो मेरा हमारा पोल खुल जाएगा। कल के फैसले ने एक बात तो तय कर दिया ना कि आप जेल में बंद इसलिए रख रहे हो कि आप पॉलिटिकल वेंडेटा लेना चाह रहे हो, आप घबराए हुए हैं, आप डरे हुए हैं। और बेल मिलने के बाद मैं पहली बार सुन रहा हूं कि अर्जेंट आप जाते हैं हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से स्टे की मांग करते हैं। तो मुझे लगता है कि बड़े ही हास्यास्पद है। मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम हाई कोर्ट से जस्टिस मिलेगा।
तो देखिए, हाईकोर्ट ने जब तक ईडी की दलीलें पूरी नहीं हो जाती, इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई नहीं हो जाती है, तब तक अरविंद केजरीवाल की बेल पर रोक लगा दी। और ताजा अपडेट ये है कि अभी ईडी की ओर से अपना पक्ष रखा जा रहा है। ईडी की ओर से उनके वकील ने ये आरोप लगाया कि कल उन्हें सेशन कोर्ट में अपनी बात रखने का पूरा का पूरा मौका नहीं मिला। राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें सिर्फ पंद्रह मिनट दिए थे और संक्षेप में अपने जो दलीलें हैं वो रखने के लिए कहा था, जिसके चलते वो अपना पक्ष पूर्ण तरीके से नहीं रख पाए।